bjp के सचेतक सुभाष सिंह इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। सुभाष जी, आप भी इस bjp विधायक दल की बैठक में शामिल थे, क्या चर्चा हुई, खासकर sushil modi को लेकर क्या चर्चा हुई है?
चर्चा यहाँ पर कुछ नहीं हुई है।
जी,
अ, अभी नेता चुनना बाकी रह गया है, लेकिन हम लोग अपने जो लोग साथी लोग हैं, हम लोगों का विचार है कि बेदाग छवि के हमारे नीतीश कुमार मुख्यमंत्री रहे हैं और उसी तरह बेदाग छवि के हमारे सुशील कुमार मोदी हैं। दोनों की जोड़ी को सब लोग पसंद करते हैं और पंद्रह साल तक दोनों एक साथ रह के विकास का काम किया है लोग सब, पूरे Bihar के लोगों का उन लोगों पर विश्वास भी है और हम लोगों का भी अटूट विश्वास है। इसलिए हम लोग चाहते हैं और मैं दिल से चाहता हूं कि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बने और डिप्टी सीएम के रूप में सुशील, आदरणीय सुशील कुमार मोदी बने।
यानी bjp के नेता के बीच में ये एक है बात है कि नीतीश और मोदी की जो जोड़ी है वो बरकरार रहनी चाहिए।
बरकरार रहनी चाहिए, एकदम बरकरार रहनी चाहिए।
क्यों इस तरीके से, क्यों नाम नाम बदलने की भी चर्चा हो रही है sushil modi?
रोहित, एक सवाल इनसे जरूर पूछेगा, सवाल जरा सख्त जरूर लगता है, लेकिन एक बार इनसे ये सवाल पूछिएगा कि अब इकतीस सीटें bjp की ज्यादा है, ये लोग जोड़ी जोड़ी ही जपते रहेंगे या फिर पार्टी को आगे ले जाएंगे और उसके लिए अगर इस जोड़ी का भी कहीं स्वाहा करना पड़े तो उसके लिए भी तैयार रहेंगे?
नहीं, ऐसा कोई नाम बदलने से कोई लाभ नहीं होने वाला है। सबसे फिटेस्ट मोदी जी हैं। और
बिल्कुल बिल्कुल, सुभाष सिंह से ही ये सवाल पूछते हैं। सुभाष जी, चौहत्तर सीटें लेके आप लोग आए हैं, बड़े भाई की भूमिका में हो गए हैं, बड़ी पार्टी अब आप लोग हो गए हैं, तो कब तक नीतीश कुमार के आप लोग को सहारा लेना पड़ेगा बैसाखी का? अपने दम पे क्यों नहीं आप लोग सरकार बनाते हैं कभी?
देखिए देखिए पहले ही हमारे आदरणीय मोदी जी जो प्रधानमंत्री हैं, पहले ही घोषणा कर चुके हैं कि नीतीश कुमार ही हमारे अगले मुख्यमंत्री होंगे और सीट कम हो चाहे ज्यादा हो, उन्हीं को बनना था और वही बनेंगे। कितना हो सीट हमारी बढ़ जाती, अकेले हम लोग सरकार में रहते, प्रचंड बहुमत हम लोगों की रहती, फिर भी मुख्यमंत्री के रूप में नीतीश कुमार ही स्वीकार रहते।
अरे ये तो इस बार की बात हुई, दो हज़ार पच्चीस के लिए कोई नेतृत्व तैयार कर रहे हैं आप लोग अपने लिए? जब तो बड़े भाई की भूमिका में आप लोग बढ़ते जा रहे हैं,
ठीक है, बढ़ते जा रहे हैं तो उन्हीं लोगों के मार्गदर्शन में जो हमारे प्रधानमंत्री का निर्देशन आएगा उसी निर्देशन पर हम लोग।
दो हज़ार पच्चीस में भी नीतीश कुमार की बैसाखी का सहारा रहेगा,
बैसाखी का सहारा कौन, उन्हीं लोगों के सहयोग से, उन्हीं लोगों के नेतृत्व में, हम उन्हीं लोगों के मार्गदर्शन में हम लोग अभी तक चुनाव लड़े हैं।
आगे भी नहीं लोग लड़ेंगे नीतीश जी के नेतृत्व में।
अब आगे आगे क्या होता है, आगे कल के बारे में कौन जानता है, लेकिन जो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी करेंगे वही होगा।
चलिए, प्रधानमंत्री मोदी जो कहेंगे वही होगा।
ठीक है मृत्युंजय जी, मृत्युंजय जी देखिए, निष्ठावान लॉयल इसे कहा जाता है।
लेकिन
आप लोग नीतीश पर सवाल पूछते रहते हैं, लेकिन bjp तो नए तरीके से मिसाल कायम करने में लगी हुई है इस बार, लॉयल्टी की, निष्ठावान होने की, सच्चा साबित करने की अपने बात को।
जी। जी अंजन
छोटा सा रिएक्शन सर जल्दी से।
अंज, अंजना जी, bjp और ज्यादा कर भी क्या सकती है? bjp को पता है जनता ने तो जनादेश बदलाव के लिए दिया था। जनमत का अपहरण करने वाले सत्ता में भले बैठ जाएं, दिवाली भले ये लोग मना ले, होली हम लोग मनाएंगे। अभी आगे आगे देखिए होता है क्या, अभी बहुत खेल और बहुत पेच बाकी है। अंदर खाने bjp और jdu में जो घमासान है।
हम्म। नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।